आपको क्या लगता है, बच्चों के लिए सेक्स Education कंपलसरी होनी चाहिए? लोग अक्सर इस टॉपिक पर बात करने से बचते हैं। फिल्म OMG 2 ने इस टॉपिक पर बात की है। Akshay kumar ने आज तक टॉयलेट एक प्रेम कथा, पैडमैन, रक्षाबंधन जैसे कई सोशल इश्यूज और देश प्रेम पर आधारित कई फिल्में की हैं। पर इस बार Akshay kumar की फिल्म OMG 2 ने जो टॉपिक उठाया है वो सबसे अलग पर सबसे जरूरी है। 11 अगस्त को रिलीज हुई फिल्म OMG 2 लगातार सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए एक नया रिकॉर्ड बना रही है। 9 दिनों में अब तक movie ने करीब एक सौ एक दशमलव अट्ठावन करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर लिया है। Akshay kumar और पंकज त्रिपाठी स्टारर OMG 2 की काफी तारीफ की जा रही है और इस तारीफ में कुछ गलत भी नहीं है, क्योंकि सेक्स शब्द से असहज हो जाने वाले समाज में बच्चों के लिए सेक्स Education पर बात करना, वो भी बड़े पर्दे पर, एक बहादुरी भरा काम तो जरूर है। और इस बोल्ड टॉपिक होने के बावजूद भी थिएटर्स में लोग जा रहे हैं, movie देख रहे हैं और इसकी सराहना भी कर रहे हैं। लेकिन अगर आप 18 वर्ष से कम हैं तो आप इसे नहीं देख पाएंगे। दरअसल censor board ने इस फिल्म को ए सर्टिफिकेट दे दिया है। इस फिल्म को ऑडियंस से पॉजिटिव रिस्पॉन्स तो मिल रहा है, लेकिन 16 साल के आरुष वर्मा, जिसने खुद ऑन स्क्रीन पंकज त्रिपाठी के बेटे का रोल प्ले किया है, वो भी अपनी फिल्म नहीं देख सकते, क्योंकि censor board ने इस फिल्म को ए सर्टिफिकेट यानी अडल्ट्स ओनली सर्टिफिकेट दे दिया है। यूए सर्टिफिकेट के लिए समिति बहुत सारे कट लगाने के लिए कह रही थी, लेकिन निर्माता फिल्म की पवित्रता के साथ कोई समझौता नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने वयस्क प्रमाणीकरण के साथ जाने का फैसला किया और फिल्म की अखंडता को बरकरार रखा। अगर आपने ये फिल्म देखी है तो आपको पता होगा कि इसके पीछे की वजह क्या है, फिल्म ए सर्टिफिकेट क्यों हो गई है। लेकिन अगर आपने ये movie नहीं देखी है तो आपके मन में भी सवाल होंगे कि जिस फिल्म में भगवान शिव हैं तो ए सर्टिफिकेट क्यों और कैसे दे दिया गया, और अगर कुछ आपत्तिजनक है तो इस movie का बायकॉट होना चाहिए था। लेकिन आप जैसा सोच रहे हैं वैसा बिल्कुल भी नहीं है। दरअसल movie में सेक्स Education की जरूरत को दर्शाया गया है। जिस समाज में लोग खुलकर 3 अक्षर का शब्द सेक्स नहीं बोल पाते, वहां बच्चों को इस विषय में पढ़ाने की बात की जाएगी तो हंगामा होना तो लाजमी है। बस वही हंगामा इस movie में दिखाया गया है। पर एक पिता जिसका किरदार पंकज त्रिपाठी ने निभाया है, वो अपने बेटे के सम्मान की लड़ाई लड़ते हैं और बेटे से हुई गलती के लिए स्कूल को जिम्मेदार बताकर कोर्ट से न्याय की गुहार लगाते हैं। OMG 2 में दिखाया गया है कि एक टीनेजर बच्चा विवेक है फिल्म में, जिसका किरदार आरुष वर्मा ने निभाया है। स्कूल में उसे बुली करने के लिए उसके साथ पढ़ने वाला एक लड़का उसके प्राइवेट पार्ट के साइज पर कमेंट कर देता है, जिससे विवेक के दिमाग में ये बात बैठ जाती है कि उसकी ग्रोथ नॉर्मल नहीं है और इस बारे में उसे कुछ करना होगा। हालांकि वो अपने Science टीचर से इस बारे में जानकारी पाने की कोशिश भी करता है, पर वो भी उसे बेशर्म कहकर भगा देते हैं।
जिसके बाद सेक्सुअल हेल्थ जैसी चीजों से बिल्कुल अनजान विवेक तरह तरह की चीजें आजमाने लगता है और इसी एक्सपेरिमेंट में उसे मास्टरबेशन की लत लग जाती है। विवेक को बुली करने वाले उसके साथी इसी का फायदा उठाते हैं और स्कूल के टॉयलेट में उसका वीडियो रिकॉर्ड कर फैला देते हैं। वायरल वीडियो विवेक की इमेज को इतना नुकसान पहुंचाती है कि उसे स्कूल से निकाल दिया जाता है, जिसके बाद विवेक आत्महत्या करने तक का प्रयास करता है। विवेक के पिता शांति करण मुदगल यानी पंकज त्रिपाठी भी शुरू में पूरे मुद्दे को वैसे ही अनैतिक हरकत की नजर से देखते हैं जैसे सारी दुनिया देखती है, लेकिन भगवान शिव के एक दूत यानी अक्षय कुमार की प्रेरणा से उन्हें ये समझ आता है कि उसे अपने बेटे के लिए लड़ना चाहिए। कांति अब स्कूल और सेक्सुअल हेल्थ के नाम पर लोगों को गुमराह करने वाले डॉक्टर केमिस्ट समेत खुद अपने नाम भी मानहानि का नोटिस भेजते हैं और फिर शुरू होता है एक कोर्ट केस जो OMG 2 की कहानी का पूरा मैसेज डिलीवर करता है। कहानी को बहुत अच्छी तरह से पेश किया गया है। फिल्म की सफलता बता रही है कि जो मैसेज निर्माता देना चाहते थे वो लोगों तक बखूबी पहुंचा भी है। फिल्म पूरी तरह पंकज त्रिपाठी के कंधों पर है, जिसे ऑडियंस सिर आंखों पर बैठा रही है। फिल्म में कुछ मैसेज है कि बच्चों को कैसे सेक्स Education दी जा सकती है, स्कूल और परिवार की क्या जिम्मेदारियां होती हैं, good touch, bad touch, body के अन्य पार्ट्स की तरह उनको अपने प्राइवेट पार्ट्स के बारे में भी जानकारी कितनी जरूरी है और अगर इस तरह के मामले कोर्ट में जाते हैं तो किस तरह सवाल जवाब होते हैं, तमाम चीजों को दर्शाया गया है। साथ ही ऑडियंस इस सेंसिटिव टॉपिक को देखते समय बोर या नर्वस ना हो, इसके लिए फनी डायलॉग्स के साथ माहौल बनाया रखा गया है। अगर आपने ये movie देखी है तो आप अपनी राय हमारे साथ साझा कर सकते हैं और हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो Subscribe, फॉलो, लाइक, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और ऐसे ही बॉलीवुड की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए AajKiKhabar.